वेल्टम बेक टो आर चैनल मेरा नाम है मुनीश मेरा नाम विजेंदर और मैं होस्ट उनील और आज जिस वीडियो के ऊपर हम रियक्शन करने जा रहे हैं वह है एपल आइफोन 11 प्रो का एक इंट्रोड्यूसिंग वीडियो आया है ये पहला वीडियो होगा टैक वीडियो ज एक्शन मिलने शुरू हो जाएंगे जो कि नए फोन जब आते हैं या नई कोई लैप्टॉप आ रहा है तो उसके और भी हम वीडियो बनाएंगे तो अगर आपने देखने हो तो हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप से वह वीडियो चूट न जाएं तो हम जाएंगी क कर छाएंगे intro मुझा वारा माण दिन के बóल्ड Days in युकि हूश nella से उन्दे इंडाद सुर्ण इंगर नन्च्टी औ एंग् एंग्स्टी अष्ट्सियू कि लिए यपरा में और डिने नम्ठल है प्रो देग एकी यी जंवार्श के ट्रो प्रो राग टूस्रूपलने सब्सक्राइब है प्लीजमेनल जायं कि अधुट अवार्श फ्रूप प्रिछ नायं कि में अवार्ट्रि दिशुबू इसक्ड़्ट है भी में कि वर खेल्श दूज यूश्ब झाओ जाखना प्रो फि बगुरों से झाले गोहारा है, स्टरती कि फुर्ज पिर्णे के टीडिस, अक्वार्बार्ची जोब करेंद कि फूर्प्वी है युरूर्पी उटेता बारी है अग्साइज ल्चाइटिर एंप कर दोलिग एंपन अजर खोला है ये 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 लु़ exactly में आसी अर्च अंच जाने आपकी अंच एर्च को आपको प्रेश्च कर शेयरा के लिएा प्रेश्च सेतरि के लिए सब्सक्राइब च had kissing जादि मिदा रथा कि जादिए चाहिए जीओ आपको झाल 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 वुप कर दो खहलो को और नहलो किता है प्याऊ स्वेड़ आपार, प्यूर आप टासू है आपल अपलिवास किता है हुआता है आप्षू कर सिर्टी एंटा है हैं नहलो कर दोस्ट लग सकिए आपर इडिती तेवस आपता है which now works from greater angles and is even faster this new line of iphone has been pushed to extremes like never before ensuring that each part is worthier than the name mmm iphone 11 pro okay तो दोस्तो यह था iphone 11 pro तो कैसा लगा आप लोगा को फिर पसे वह आइफॉन तो आइफॉन ही है और इस वरी तो ट्रिपल कैमरा और वीडियो डेटिंग के साथ फॉंक्शन मतलब अच्छी है आइफॉन के अब आपने जितनी बार इफॉन देखे होंगे सबकी पिक्चर क्वालिटी या किसी बी चीज में ले लो आइफॉन एक ब्राइड भी है और उसके हिसाफ से वह रिजर्ट पह देता है और इसकी बात तो इसमें बहुत कुछ आने वाला है इस फोन में तो इन दोने बात की बात की बारे में मैं आपको टेक जो है इस फोन का बजाता हूं इसमें A13 प्रोसेसर है 7 नैनो मेटर के ऊपर यह काम करता है जो प्रोसेसर था इससे पिछले जो X10 आया था उसके अंदर आया था यह वर्ल्ड का फास्टेस्ट मोबाइल प्रोसेसर है क्वैलकॉम या कोई भी दूसरी कंपनी ऐसा इस इतना फास्ट नहीं बना पाए है किरियन का 985 है वह उनका फास्टेस्ट है और जो क्वैलकॉम है स्नैप ड्रेगन इसका भी अभी आ चुका है जब सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर है वह बन प्लस बगएरा में अभी सारे इपोनों में आपको आई एस 10 बगएरा सब में दिख रहा होगा लेकिन यह फास्ट प्रोसेसर मुबाईल का और इसके अलावा इस फॉन के अंदर हाइस पिक्सल की ईंस्टी हैसाई अपल डिवाइस में हैसने सेंसंग contact अंतर के जिश है और world का hardest glass वो यूज किया गया है पूरी body को bind करने के लिए और इसके अंदर जो iOS 13 है उसमें किया है कि आपकी जो face unlock है वो बहुत अच्छे तरीके से काम करता है बाकी किसी भी operating system के मुकाबले जैसे Android है या कोई भी phone company है तो उसके मुकाबले इनका सबसे अच्छे से काम करता ह एपल का और यह प्रूव भी हो चुका है एपल की सिक्योर्टी के बारे में तो सभी जानते हैं इसके अंदर वाइरस आना या इसको किसी भी तरह से अनलॉक करना बहुत मुश्किल है सिया ये तक को एपल इजाज़त नहीं देती है अनलॉक करने की तो सिक्योर्टी बहुत ज अच्छे है इनसे भी अच्छा रिजल्ट देते हैं लेकिन आईफोन बगहरा या कोई भी दूसरा ले लिजिए हवावे बगहरा उनसे ज्यादा अच्छी सैमसंग से भी ज्यादा अच्छी पिक्चर क्वालिटी मुझे लगता है एपल देता है वीडियो क्वालिटी इसकी स्टेबलाइशन और नॉर्मल पॉन की बहुत ही डिफ्रेंस भाट इफॉर्ट क्वालिटी में आप देखे लो कभी कोई पिक्टल फटता नहीं इनका जल्दी है आपकर है प्राइस की बात तो जो आइफोन 10 आया था एक्स जी से कहते हैं आइफोन एक्स जो आया था उसका प्राइज ही लाखों में चला गया था है, एक लाख वीस हजार के आसपास, एक लाख पचिस हजार के आसपास बिकरा था हो, तो इस फोन की क्या प्राइज जाएगी यह तो आप सोची सकते हैं, और इतना महेंगा फोन लेने से तो मैं सोचता हूँ, कुछ मैं तो पूर आइफोन ने जो एपल आइफोन 6 है उसके लिए अपडेट्स बन कर दी है तो आइफोन 6 बहुत पुराना भी नहीं है एंडराइड की अपडेट्स जो है वो वन प्लस के 3, 2 जो भी मुवाइल हैं उनक में भी मिल रही है अभी तक तो मुझे लगता है कि एपल वालों को अप अपडेट्स देते रहना चाहिए था इंडिया के अंदर एपल की मार्केट बिल्कुल खतम सी है आइफोन बहुत कम लोग खरीगते हैं अभी भी मैं देखता हूं जो जितने भी बड़े कस्टमर्स के साथ जितने भी बड़े क्लाइंट्स के साथ मैं डील करता हूं तो बह यह पिक्चर क्वालिटी और फोटो क्वालिटी जो है उसमें 19-20 का ही फरक रह जाता है तो 19-20 के फरक के लिए बंदा लाख रुपया एक्स्टा नहीं देगा उससे वो DSLR नहीं खरीद लेगा दूसरी चीज क्या है आइफोन की सिक्योर्टी बगारा बाकी चीज़े होंग जिसे कि आप से कोई भी वीडियो मिसना हो जाए और वीडियो को जाए से बाइट के इस वीडियो को देखें ताकि उन्हें भी नहीं प्रड़क्ट का आइफोन का पता लगे और ऐसे टेक्निकल रेक्शन देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो क दोबारा मिलेंगे तब तक के लिए बाइ